हेलो दोस्तों, how are you. तो ये है एक चाइना इमरजेंसी लाइट लिवन कंपनी का है। तो इसका लाइट नहीं जल रही है, तो इसको एक कस्टमर में मेरे को नहीं जल रही है तो इसलिए रिपेयर करने के लिए दिया है। तो इसका पहले मैं बैटरी चेकिंग करूँगा, ठीक है। इसका बैटरी का चार्ज हो रही है कि नहीं हो रही है, इसका चार्ज है क्या नहीं है, उसको मैं चेकिंग करूँगा मल्टीमीटर से। देखिए कुड़ी वोल्ट में आप लोग रख के आप लोग चेक कीजिए। देखिए ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री में आ रही है। देखिए ये नया बैटरी है, इसको मैं चेक करता हूँ, देखिए कितना वोल्ट आता है। <clears throat> तो देखिए ठीक से नहीं लग रहा है, तो इसलिए देखिए four point two two volt दिखा रही है। ये नई बैटरी है और ये पुराने वाला जो है पहले वो पॉइंट ज़ीरो थ्री आ रहा था। और मल्टीमीटर में वो जो माइनस साइन दिखा रहा है, इसका मल्टीमीटर का जो बैटरी होता है वो ख़राब हो गई, इसीलिए मैंने मतलब वो भी ख़त्म हो रहा है। तो इसका जो जो बैटरी है इसको मैं चेंज करूँगा। तो देख सकते हो ये नया बैटरी है। तो इसका सोल्डरिंग में जो नेगेटिव पॉजिटिव का जो वायर है उसको मैं सोल्डरिंग से इसको खोल दिया हूँ। तो इसके बाद इसको साइड में रखता हूँ। देखिए ये नया बैटरी है, इसको लगाने से पहले इसको थोड़ा उसका जो नेगेटिव जो पॉजिटिव है प्लस माइनस जो है उसको थोड़ा घिस घिसूँगा, क्योंकि सोल्डर जो है वो अच्छे से लग जाए, तो इसीलिए। तो उसको मैं छिलने के बाद इसको छोटा कर दूंगा, जितना चाहे ठीक ठाक मीडियम मेजरमेंट रख के आप लोग भी छोटा कर दीजिएगा। तो उसके बाद इसको नेगेटिव पॉजिटिव वो जो साइन है प्लस जो माइनस है उसमें आपको रेड वायर जो है रेड में सोल्डरिंग करना होगा और माइनस जो है ब्लैक वायर जोड़ना है, ठीक है। वो देखिए साइन है, आप लोग वीडियो में ठीक से नहीं देख पा रही हो। तो इसको पहले मैं बैटरी के जो ऊपर जो टर्मिनल जो लीड जो है उसको मैं हल्के से सोल्डर लगा दूंगा, देख सकते हो। देखिए मैं सोल्डर लगाऊंगा उसके ऊपर। तो ये जो सोल्डर है मैं लगा रही हूँ, देखिए इस तरह से आप लोगों को भी थोड़ा छीलना होगा उसको, नहीं तो सोल्डर नहीं लग रहा है। और इसको प्लस और माइनस जो है, प्लस साइन में आप लोग रेड वायर जो है उसको आप लोग सोल्डरिंग कीजिए और उसके बाद जो है ब्लैक वायर आप लोग माइनस में सोल्डरिंग कीजिए। देखिए लगाने से ही वो लाइट जो है जल गया है, देख सकते हो। वो इसका बैटरी ख़राब था तो इसीलिए नहीं जल रही थे। तो इसका ये जो चार्जर लाइट है बंद कर दिया और थोड़ा धीरे हल्का ज़्यादा ये होता है घुमाने से, वो रेगुलेटर टाइप का है। देखिए इस इस तरह से आप लोग भी सोल्डरिंग कीजिए। उसके बाद इसको ये जो चार्जर जो है इमरजेंसी जो लाइट है, ये सोलर सिस्टम प्लेट है, इसके ऊपर सोलर प्लेट है और इसको चार्जिंग भी इलेक्ट्रिक से भी कर सकते हो। तो देखिए प्लस से प्लस मैं जोड़ दिया हूँ और माइनस को माइनस से जोड़ दिया हूँ। उसके बाद इसको मैं एसी जो चार्जिंग से मैं चेक करूँगा, क्योंकि इसका तो नया तो बैटरी लगाया, लेकिन वो जो पुराने वाला बैटरी जो है वो उसका बैटरी ख़राब है क्या नहीं है, वो तो चार्ज नहीं है इसीलिए तो नहीं समझ पा रही हूँ। तो चार्ज में भी बहुत डाउन हो गया तो इसलिए चार्ज तो नहीं उठ रहा था। तो इसका चार्जिंग किट भी ठीक है क्या, उसको भी चेक करना पड़ेगा। तो पहले आप लोगों को एक सीरीज वायर नहीं, वो चार्जिंग जो फिलिप्स कॉर्ड होता है उसको आप लोगों को इसमें लगाना होगा, ठीक है। तो पहले तो बता दिया। तो मेरा जो YouTube चैनल है तो Giri Electrical, प्लीज़ आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब करना और शेयर भी करना, ठीक है। तो इसको मैं ये जो फिलिप्स कॉर्ड है देखिए मैं लगा लिया हूँ। देखिए ये जो है फिलिप्स कॉर्ड, इसको पहले मैं सीरीज सीरीज लाइन से चेक करूँगा, क्योंकि कोई सर्किट वगैरह शॉर्ट होगा तो नहीं वो सब कुछ जल जाएगा। तो इसीलिए मैं इसको पहले सीरीज लाइन से चेक करूँगा। चेक करने से वो ठीक ठाक होगा तो, तो डायरेक्ट मैं एसी में दूँगा 220 वोल्ट में। तो अभी देखिए ये जो फिलिप्स कॉर्ड है उसका जो सॉकेट में उसमें लगा दिया, उसके बाद इस दोनों में मैं सीरीज लाइन लगा रही हूँ। तो ठीक है, थोड़ा कैमरा इधर हो गया तो इसीलिए आप लोगों को देख नहीं पाया ठीक से। तो देखिए वो जो चार्ज होगा तो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है, तो ठीक है, तो चार्ज तो होता है ही है। देखिए चार्जिंग जब छोड़ देता हूँ तो ऑटोमेटिक जल जाता है, जब चार्जिंग में होगा तो नहीं जलेगा, ठीक है। तो ये सर्किट का ये रिले सिस्टम है। तो इसको मैं डायरेक्टली अभी ये फिलिप्स एसी कॉर्ड जो है चार्जिंग में लगाऊंगा, उसके बाद फिर से और एक बार चेक करूंगा मल्टीमीटर से, देख देख पाओगे। तो पहले थोड़ा सा मैं इसको ठीक ठाक बिठा लेता हूँ। तो जो है देखिए चार्जिंग में लगा दिया, देखिए तो फोर पॉइंट टू सेवन है तो इसको चार्ज हो रही है, देख देख सके तो एट होगा तो मैं समझ जाऊँगा। तो देखिए एट हो गया, मैं मतलब वो एसी का एसी में भी 220 वोल्ट में भी चार्ज हो रही है। <clears throat> देख सकते हो। तो ज़्यादा टाइम दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो इसीलिए मैं थोड़ा सा छब्बीस था वो सत्ताईस अट्ठाईस हो गया, तो मैं उसको चेकिंग करके इसको लगा लेता हूँ, क्योंकि वो सही हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है और अदर्स कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। तो इसको मैं लगा लेता हूँ, आप लोग भी इस तरह से पहले चेक कीजिएगा। देखिए मैं उसका ऊपर वाला जो कवर है मैं लगाऊंगा, अभी स्क्रू से टाइट करूँगा। और देखिए इसका फोर हेड का स्क्रू जो है शुरू वाला स्क्रू ड्राइवर से इसका नट खुलता है, तो उसमें से मैं इसको लगा रही हूँ। और देखिए जो इस फिलिप्स कट जो है बोल रहा था, देखिए अभी लगा के रखा हूँ क्योंकि वो चार्ज रही है इसीलिए। तो इसको टाइट करता हूँ जल्दी से। तो मेरा जो YouTube चैनल है आप लोग please and like and subscribe करना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखना। देखिए ये चार्जिंग ऑफ किया तो ये जल गया ही है और इसका लाइट कम ज़्यादा होता है, ये रेगुलेटर सिस्टम स्विच है तो इसीलिए। और इसको कंप्लीट हो गया ये रिपेयर, तो इसको देख सकती हो। और इसको नया बैटरी लगाने के बाद एक दो घंटा आपको टाना चार्ज करना होगा, ठीक है, ज़्यादा नहीं, एक दो घंटे से अढ़ाई घंटे ढाई घंटे आप लोग को चार्ज करना होगा। देखिए एसी कट जब लगाऊंगा ये ऑफ हो जाएगा। देखिए मैं लगा रही हूँ अभी, देखिए तो ये चार्ज जब स्विच ऑफ करता हूँ तो जल जाता है, नहीं तो नहीं जलता है। तो उसका एक स्विच है तो उसको ऑन करना पड़ेगा। देखिए अभी जो है चार्ज हो रही है तो इसीलिए नहीं जल रही है। जब भी इसको मैं ऑन करूँगा, चार्जिंग ऑफ करूँगा तो जल जाएगा। तो thank you.